मैं महिस सेनी निदेशन आरसी संस्थान आप सभी आधनिय अभिभावकों का इस लाइव वीडियो संदेश में स्वागत करता हूँ वैं आप सभी को मेरा प्रणाम आधनिय विभावकण आज का यह वीडियो संदेश आरसी बाल मेला 2022 के संदर में हैं प्रतेक वर्ष की भाती इस वर्ष भी आरसी संस्थान में एक बाल मेले का आयजन किया जाएगा और यह बाल मेले की जो परंपरा है विगत नो वर्षों से भी अधिक समय से विद्धाले में संचालित हैं बाल मेला 14 नवेंबर 2022 को विद्धाले में आजित किया जाएगा मैं आपको बाल मेले से संबंदित संपूर्ण जानकारी इस पूरे वीडियो मैसेज में देना चाहूंगा और इसे आप अन्तिताख अवश्य देखिएगा ठीक है आप प्रारम करते हैं बात को विस्तार पूर्वक आरेशी जो बाल मेला है इसका क्या ठीम है और यह क्यों आजित किया जाता है पहले नंबर पर आरेशी बाल मेले के अंदर आरेशी बाल मेले 2022 के अंदर भिन-भिन कक्षाओं के विधार्थी खाने पीने से समबन देत, गेम से समबन देत। एस्ताल्स लगाते हैं, अपने टीचर्स के मारकदर्शन में कुँछ बच्चों के ग्रूप सायार किये गए हैं, जो उन्हें बता दिए गए हैं, कौन-कौन सा बच्च्चा, किस-किस खाने-पिने की वस्तू की इस्टाल लगाने वाला है टीचर्स मारदर्शन करते हैं इसमें बच्चे पहले स्वेम अपने इस्थर पर रुपे का इंतजाम करते हैं और इन्वेस्टमेंट करते हैं बच्चों को यह बात इसपश्ट रूप से बता दी गई हैं कि जितने पेज 70 या 100 जो भी टीचस ने आपको बताए हैं ये पैसे आपको वापस रिटन कर दिया जाएंगे कितनी अच्छी और खुबसूरत बात है कि आप लोगों को स्टॉल लगाने में मदद की जा रही है आप पहले अपने हैंड से आप उसमें इंवेस्टमेंट करेंगे और कि बाल में ले लगाने का फिर उद्देश्य क्या है मैं आपको बताना चाहत। इसके कई उद्देश्य हैं पहले उद्देश्य हैं कि स्कूल का उद्देश्य हैं बच्चों के अंदर आपसी सहियों के भावना को बढ़ाया जा सकें सामाजिक मुल्यों को बढ़ाया जा सक लैंग उनके प्रतीम के अंदर एक सकरात्मक्त भाव उनके प्रतीम समाज में उनके योग्दान के परतीम बच्चों के अंदर भी पॉजिटिव भाव पैदा हूं इस मंसा के साथ इसका जा रहा है और एकंतिम इस बाल मेले के अंदर बच्चों को अपनी किस प्रकार से सेल की जाती है वस्तूओं को उससे समधित ग्यान दिया जाता है किस प्रकार से बच्चे परचेश करते हैं सामान को किस प्रकार से अपने एक बज़त के अंदर एक नियमित बज़त के अंदर किस सामान को जो उनके लुप योग है उसे सीखने की कला आती है बच्चों में यानि सामाजिक मुल्यों में व्रद्धी होती है बच्चों का विकास होता है मांसिक रूप से सामाजिक रूप से और साथ में इस बाल मेले का एक सबसे खुबसूरत जो पहलू है जो आरसी विधालने इस बाल मेले को और ज्यादा भव्य बनाने के लिए जोड़ा है वो क्या है आप सुनेंगे तो आपका हिर्दाय बिल्कुल गदगद हो जाएगा मैं बिल्कुल सत्य बोल रहा हूं आप सुनेगा क्या बात है कि बाल मेले के अंदर जो भी बच्चा इन्वेस्ट करता है वो उसे वापस दिया जाएगा लेकिन साथ में कोई ऐसा बच्चा जिसको अगर बाल मेले में उसके स्टाल लगाने में कोई नुकसान होता है उसके भरपाई मैं स्वेम करूंगा तो नुकसान किसी को नहीं होगा और अगली बात इस बाल मेले के अंदर जो इनकम होगी जो भी इनकम होगी जो ब बाट दिया जाएगा आपसी रूप में, for example, 100 रुपे की बचत हुई, तो 15%, 15 रुपे होता है, उस बच्चे को दे दिया जाएगा, यानि investment का पैसा भी तन कर दिया जाएगा, और साथ में जो बचत होगी, उसका 15 परतीसत भी बच्चे को दे दिया जाएगा, अब बाकी 85 पर 30 रुपे हैं, वो सभी स्थाल के जो बाकी का पैसा है, उसे संकलित करके, गायों को गोशाला में चारे की विवस्ता की जाएगी, पसु पक्षियों के लिए दाने पानी की विवस्ता की जाएगी, साथ में गरीबों को अन्न की विवस्ता की जाएगी, क्योंकि आरसी स्री राम रसोई का भी अन्य सेवा का भी संचालन करता आ रहा है विगत कुछ महीनों से तो उस पैसे में जो बचत होगी उन सभी पैसों को संकलित करके और उसमें मेरे द्वारा और सभी शिक्षकों का कुछ आंसिक सा योग मिला करके और गायों को गोशालाओं में पसु पक में खान-पान और उसी के अंदर ही पुन्य कर्म भी जुड़ेगा, उस में आप सभी की विशा ही ओगे तर हैगी, सभी बच्चों का कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ इसमें सभी के भागेदारी होगी सभी पुन्य अर्जित कर सकते हैं इस बाल मेले में जी हाँ पेरेंट्स इस बाल मेले के अंदर अभी बावकों को भी आमंत्रित किया जाता है अभी बावक अपने बच्चे के साथ आ सकते हैं अभी बावक अपने बच्चे क इसके अंदर आमंत्रित हैं यह इस बाल मेले की ठीम थी है ना कितनी घिजब की और मुझे ऐसा लग रहा है आपको भी अच्छे लगी होगी ठीक है अब आगे जो अंतिम बात थी उसके तरफ चलते हैं इस बाल मेले में बच्चों को बता दिये गया है कि इन्वेस्टमेंट क की गई है कख्षा एक से लेकर के कख्षा चार तक के विधारतियों के लिए 50 रुपए निर्धारित किये गए हैं कख्षा एक से चार तक के विधारतियों के लिए 50 रुपीज निर्धारित किये गए हैं और क्लास फिफ्ट से लेकर तैन्थ तक के बच्चों के लिए 70 रु तो फिर्स्ट ए फॉर्थ के लिए 50 रुपीज और फिफ्ट से टैंथ के लिए 70 रुपीज 70 रुपीज ठीक है तो इन पैसों को आपको इस्कूल में बच्चों को देना है और कल ही कंपलसरी जमा होंगे यह इसके बदले में बच्चों को टोकन दिये जाएंगे 70 रुपे वाले बच्चों के गुरुप को 70 रुपे के हिसाब से टोकन दिवाइड किये जाएंगे एक एक बच्चे को और 1-2-4 के बच्चों को 50 रुपीज के टोकन दिये जाएंगे जितना भी लेंदेन होगा, जितना भी व्यापार होगा इसके अंदर, रिस्टॉल के अंदर, जितना भी, वह सब कुछ टोकन के रूप में होगा, पैसों के रूप में नहीं होगा अगर इसके अलावा भी कोई बच्चा एक्ष्ट्रा पैसा लेके आना चाहता है, पेरेंस भी अपनी तरप से खरिदारी करना चाहते हैं, तो वहाँ एक कैश काउंटर होगा, वहाँ आप पैसे दे करके और कूपन प्राप्ट कर सकते हैं और उन कूपन से ही खरिदारी होगी मेरा आप सभी अभी बाबकों से विनम्र प्रार्थरा है, आप अपने बच्चे को जो हम लोग उने 50 रुपीज और 70 रुपीज मंगवाए हैं, उन्हें कल अवश्य दे दें, इससे हमें एक डिजिक पाता लग जाएगी, और ये सभी बच्चों के लिए कंपल सरी रखा ग बच्चों में एक सहियों की भाव को व्यक्त करता है, और पुन्यकार्य अर्जित करता है, ठीक है, आप सभी का इस वीडियो संदेश में पुन्हे प्रणाम, जैहिन, जैरसी